Welcome back to my channel. आज हम आप लोगों के लिए बहुत इजी तरीके से बहुत ही टेस्टी गुजिया की रेसिपी लेके आए हैं, जो बनाना बहुत आसान है, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही क्रिस्पी ये गुजिया बनके तैयार होगा। और स्टफिंग भी खूब ज़्यादा ज़्यादा से उसमें हम फिल करेंगे। बहुत आसान है बनाना। चलिए हम शुरू करते हैं। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना ना भूलिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करिए। अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ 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 सब्सक्राइब करिए। पहले हम मैदा डो बना लेंगे। ये दो कप मैदा है, इसमें तकरीबन जो है दो से तीन टेबल स्पून घी है। अब इसको अच्छी तरीके से हम खस्ता कर लेंगे और घी में ही हम बनाएंगे। देखिए इस तरीके से जब हो जाए तो समझ लीजिए खस्ता परफेक्ट हो गया है। अब इसको हम थोड़ा थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, इसका टाइट सा हम डो बनाएंगे। देखिए पूरे मैदे को हमने समेट लिया है। ये हाफ कप पानी हमने यूज़ किया है। अब इसको हम 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट होने के लिए रख देंगे, तब से मैदा बहुत अच्छे से सेट हो जाएगा। अब हम चलते हैं इसकी स्टफिंग की तैयारी करने। सबसे पहले हम ड्राई फ्रूट को फ्राई कर लेंगे। एक चम्मच घी ऐड करेंगे। ये काजू, बादाम, पिस्ता, इसको हमने इस तरीके से रोस्ट करके और इसको हमें हल्का सा दरदरा से पीसना है। ये सूखा नारियल है, हमने सूखा नारियल लिया, मिक्सी जार में ऐड करके इसको ग्राइंड कर लिए, पाउडर के शेप में इसको हमने पीस लिया है। अब इसको भी हमें थोड़ा सा भून लेना है, एकदम लो फ्लेम पे, नहीं तो नारियल बहुत जल्दी जलने लगता है। ये सूजी है, दो टेबल स्पून सूजी है। सूजी को भी एकदम लो मीडियम पे हमको रोस्ट करना है, बहुत ज़्यादा कलर नहीं चेंज करना है। बस एक से दो मिनट हमको इसको रोस्ट कर लेना है। रोस्ट हो चुका है। अब हम फिर एक चम्मच घी ऐड करेंगे। अब हम खोए को भी भून लेंगे। इसको मावा भी कहते हैं। ये 500 ग्राम है। इसको हम दो से तीन मिनट इसकी भुनाई कर लेंगे। थोड़ा सा कलर चेंज करेंगे और अच्छे से ये मेल्ट हो जाए। देखिए तकरीबन दो से तीन मिनट इसको हमने भून लिया है। वन टीस्पून छोटा चम्मच है इलायची पाउडर ऐड कर देंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्लेम को हम बंद कर देंगे। अब ये ठंडा होने देंगे अच्छी तरीके से। थोड़ा सा ठंडा हो चुका है। अब हम सूजी ऐड करेंगे। सूजी को भी मिक्स करेंगे। अब इसकी सारी नमी सूजी एब्जॉर्ब करेगा। अब ये वही ड्राई फ्रूट है, इसको हमने दरदरा से पीस लिया है।
ये कोकोनट का बुरादा है, इसको भी हमने ऐड कर दिया है। अब अच्छे से ये ठंडा हो गया है। अभी हाफ़ कप या अपने मीठे के हिसाब से आपको जितना पसंद हो उसी हिसाब से ये शुगर पाउडर हमने ऐड कर दिया है। तकरीबन हाफ़ कप ये था। देखिए, मैदा डो भी अच्छे से सेट हो चुका है। एक बार फिर इसको पंच मार लेंगे। अब पूड़ी के साइज़ का हम लोई बना लेंगे। आप लोग हमें सपोर्ट करिए। आप लोगों के लिए इसी तरीके से इजी टेस्टी रेसिपी लेके हम आते रहेंगे। बहुत फटाफट से ये बन जाएगा। अभी हम गुजिया मोल्ड में बना रहे हैं। इस तरीके से स्टफिंग को अच्छे से रखेंगे, खोए की स्टफिंग, और कॉर्नर पे पानी लगा देंगे। इस तरीके से हम हाथों से प्रेस करते हुए अच्छे से इसको फिक्स करेंगे और जो एक्स्ट्रा है इसको हम निकाल देंगे। देखिए कितना फटाफट से बन गया है। इसी तरीके से हम सारे बना लेंगे। आप लोग हमारे वीडियो को लाइक करिए, हमें सपोर्ट करिए, हमारा हौसला बढ़ाइए। आप लोगों के लिए इसी तरीके से टेस्टी इजी रेसिपी लेके आते रहेंगे। आप हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। अब घी हमारे अच्छे से गर्म हो चुका है। हम छोटा सा आटा डाल के देख लेंगे। देखिए इस तरीके से होना चाहिए, बहुत ज़्यादा हीट नहीं होना चाहिए। अब तीन से चार पीस हम इसमें घी में ऐड करेंगे। आपके पैन में, कढ़ाई में जितना ऐड हो सके उतना ही ऐड करिए। अब बस दो से तीन मिनट में हम इसको गोल्डन फ्राई कर लेंगे उलट पलट के। देखिए कितना बेहतरीन देखने में लग रहा है और कितना आसान तरीके से ये बन के तैयार हो गया है। देखिए एकदम गोल्डन, लाइट गोल्डन होना चाहिए, एकदम क्रिस्पी सा हो जाना चाहिए, तभी हम निकाल लेंगे। अब इसी तरीके से हम सारे फ्राई कर लेंगे। अब आपको गर्मा गर्म सर्व करके दिखाएंगे। इस तरीके से आप ज़रूर बनाइए, सभी को बहुत पसंद आएगा। एक बार आप बनाएंगे, बार बार बनाने के दिल करेगा। आपने हमारे वीडियो देखा, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया।